कावेरी पर एक महतुपूर्ण ज़र्ना वह है हगनकल ज़र्ना या तमिलनाडो के धर्मपूरी जिले और करनाटे के चामराज्य नगर जिले के बीच सित है कावेरी नदी का उधगाम करनाटक के कोटक जिले के तलकावेरी में पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाडों से होता है कावेरी हुगनकल में तमिलनाडो में प्रवेश करती है इसलिए इस थान को पवित्र माना जाता है जिस कुंड में पानी गिरता है उसे वागना या याग्य कुझी भी कहा जाता है अपनी धार्मेक पवित्रता के अलावा होगनकल अपने शांतिपूर्ण वातावरं और उतकष्ट प्राकृतिक सुन्दरता के कारण एक प्रमुक परियावरं परियतन केंद्र बन गया है हाला कि होगनकल धर्मपूरी वन प्रभाग के अधिकार ख्षेत्र में हैं किन्तो तमिलनाडू परियतन सहयोग विकसित इस्थान को परियतन स्थल के रूप में विकसित कर रहा था होगनकल नाम कन्नड से लिया गया है इसका मतलब स्मोकी रॉक्स अत्वा धुए की चटान होगे और कल ये दो शब्दों के मेल से होगनकल बना है जब चटानों पर पानी गिरता है तो ऐसा लगता है मानो पानी के वेग से चटानों के उपर से धुआ उट रहा हो इसलिए इसका नाम होगनकल पढ़ा होगनकल जल प्रपात भारत के नायगरा के नाम से भी प्रसिद है तोक्री नाव यंत्राएं, जरने मिस्नान, मचली की वेंजन और तेल मालिश ये सभी चीजें परियटकों को आकर्शित करती है जब नदी में पानी कम होता है, तो टोक्री नाव घर ले आती है एक टोक्री नाव में एक समय आठ लोगों को ले जाने की ख्षमता है टोक्री नाव बांस और प्लास्टिक तथा अन्य सामगरियों से बनी होती है इनका निचला भाग चमडे से बना होता है और कभी कभी प्लास्टिक की शीट जल रोधक होती है कहां जा सकता है कि यह यहां के लोगों की मुख्य आजीवी का है हम यहां कई छोटे बड़े ज़र्ने देख सकते हैं जगा बा जगा यह कार्बोने चटाने दुनिया के सबसे पुरानी चटानों में से हैं इस ज़र्ने के पानी को तमिलनाडू पेजल योजना के लिए मोडने का प्रयास किया जा रहा है होगनेकल ज़र्ने की यात्रा का सबसे अच्छा समय मनसुन के बाद का है जब नदी पूरे प्रवापर होती है मैलाएं मशली के तरह तरह के विंजन तियार करके सडकों के किनारे तैनात रहती है तोकरी नाव यात्रा के बाद परियटक यहां नदी से पकड़ी गई मशली के विंजनों का स्वाद चके बिना नहीं लोटते आगस्ति मनी द्वारा समर्पित मंदिर है आरोल्मिक देश नादेश्वर कावेरी अमन आले देश समरक्षक के रूप में भगवान शिव और कावेरी अमन शक्तिस्वर उपिनी के रूप में यहां निवास करते हैं इस थान को दक्षन काशि के नाम से भी जाना जाता है तमिलनाडो के एक मात्र कावेरी अमन मंदिर होगनकल में स्थित है होगनकल मगरमाच पुनर्वास केंदर की स्थापना 1975 में हुई थी लगबग 50 सेंट के ख्षेत्र में स्थित यह स्थान फॉरस्ट कोटेज के सामने है यहां करीब 113 मगरमचों की देखबाल की जाती है इस केंदर की खासियत यह है कि मगरमचों को बहुत करीब से देख सकते हैं यह एक पुनर्वासी केंदर है इसलिए इनमें से ज्यादातर मगरमच छोटी बड़ी चोटे वाले हैं यह मगरमच पुनर्वासी केंदर होगन कल बस स्टेशन से एक किलोमेटर के दूरी पर स्थ है प्रवेश शुल्क 10 रुपे हैं यहां रहने के लिए तमिलनाडु सरकार और वन कॉटेज और कमरे 700 रुपे से शुरू होते हैं नजदी की शहर धर्मपूरी से होगन कल जाने के लिए बस सेवा हमेशा उपलब्ध हैं निकट्टम रेलवे स्टेशन से आलेज किलोमेटर के दूरी पर धर्मपूरी रेलवे स्टेशन है निकट्टम हवाई अड़्डा केंप गोड़ा अंतर राश्य हवाई अड़्डा बैंगलोर है वाहई अड़्डा के लिए अवाई अड़्डा के लिए बस से खता है